हेलो जी, की हाल चाल आप सभी की। तो दोस्तों आज हम अपनी indian bike driving 3D game में कुछ यूनिक कुछ डिफरेंट ट्राई करने वाले हैं। मुझे एक एआई टूल के बारे में पता चला है जो अपने गेम के ग्राफिक्स चेंज कर देता है। ये एआई टूल मुझे तो काफी अच्छा लगा, इसीलिए मैंने सोचा मैं अपने दोस्तों के साथ शेयर करता हूं। तो आज हम अपने गेम के ग्राफिक्स चेंज करने वाले हैं इस एआई टूल के द्वारा। तो चलिए हम भी अपने गेम के ग्राफिक्स को इस एआई टूल के द्वारा चेंज करते हैं। तो सबसे पहले किस लोकेशन का हम ग्राफिक्स चेंज करो, चलो मैं अपने ओल्ड वाली हाउस की लोकेशन का ही सबसे पहले ग्राफिक्स चेंज कर लेता हूं। तो पहले सबसे पहले मैं बीच में आता हूं। हाँ जी, बीचों बीच आ चुका हूं। चलो यहीं से ग्राफिक्स चेंज करता हूं, let's go. और ये क्या दोस्तों, जैसे मैंने इस लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज किया एआई टूल के द्वारा, तो जो अपना हाउस था वो भाई कैसे खंडर में तब्दील हो चुका है, मतलब बदल चुका है, बिल्कुल खंडर बन चुका है। और आसमान को देखो, आसमान कितना रियलिस्टिक और औसम लग रहा है यार। और अपने बंदे को देखो, मतलब अपने करेक्टर को देखो, बाल कितने बड़े बड़े हैं और टी शर्ट भाई कितनी रियलिस्टिक लग रही है। और जरा नीचे देखिए, इस एआई टूल ने कितने छोटे छोटे पेड़ बना दिए, कितनी हरियाली दिख रही है। और भाई ये देखो, अपने गेम के करेक्टर के पीछे बैग भी एआई टूल ने ऐड कर दिया है, जो कि काफी यूनिक लग रहा है। और साइड वाली बिल्डिंग को देखो जरा, ये भी भाई खंडर में तब्दील हो चुकी है, कुछ अलग ही दिख रही है। तो भाई इसके अलावा मेरे पास एक एआई टूल हो रहा है, चलो इसी लोकेशन को उसमें और चेंजिंग करके देखते हैं। ये लो, मैंने सेकंड एआई टूल से इसी लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज कर दिए हैं, लेकिन ये तो काफी डिफरेंट हुआ। पहले वाला था वो काफी डिफरेंट था और ये वाला तो भाई काफी डरावना सा लग रहा है, एक भूतिया जैसा लग रहा है एकदम। और इस एआई टूल में भी अपना हाउस खंडर हो चुका है, आप सभी देखो। लेकिन भाई थोड़ा डर सा लग रहा है यार, कुछ भूतिया सा लग रहा है। और अपने गेम के करेक्टर को देखो जरा, इस वाले एआई ग्राफिक्स में भी अपने गेम के करेक्टर के पीछे बैग लगा हुआ है। लेकिन दोस्तों अपने गेम के करेक्टर के बाल देखो भाई, काफी फनी तरीके से दिख रहे हैं। इसको एक लुड़की बना दिया। अरे यार बालों से ज्यादा तो इनके पास जो कान दिख रहे हैं वो देखो भाई, गोल गोल ये कैसे बना दिए भाई, ये तो काफी फनी लग रहे हैं, कोई एनिमल्स के ईयर्स जैसे लग रहे हैं। तो कुछ इस प्रकार से सेकंड एआई टूल ने इस लोकेशन का ग्राफिक्स ऐसा करके हमें दिखाया है कुछ। चलिए अब हम यहाँ से दूसरी लोकेशन पर चलते हैं और वहां के भी कुछ इसी प्रकार से ग्राफिक्स चेंज करते हैं और वहां का व्यू देखते हैं, वहां हमें क्या क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो हम कौन सी लोकेशन पर चले, चलो हम चलते हैं सबसे पहले पेट्रोल पंप वाली लोकेशन पर, वहां से देखते हैं व्यू कैसा ग्राफिक्स चेंज होते हैं। चलो जल्दी चलते हैं। तो फाइनली मैं आ चुका हूं पेट्रोल पंप वाली लोकेशन पर और यहाँ ही हम ग्राफिक्स चेंज करके देखते हैं कैसा व्यू मिलने वाला है हम सभी को। आप सभी तैयार है? मैं ग्राफिक्स चेंज करने के लिए तैयार हो चुका हूँ पूरी तरह से। तो मैंने जैसे ही इस पेट्रोल पंप वाली लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज किया तो आप व्यू देख सकते हैं, व्यू कितना अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर हमें सनसेट भी दिखा है, तो आप सभी देख सकते हैं सनसेट हो रहा है, काफी अच्छा यूनिक सा लग रहा है। और अपने गेम के करेक्टर की कंप्लीट ड्रेस चेंज हो चुकी है और बाल भी काफी अच्छे लग रहे हैं रियलिस्टिक की तरह, बिल्कुल आप सभी देख सकते हैं काफी औसम लग रहे हैं। लेकिन यार पेट्रोल पंप तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये रियल में पेट्रोल पंप है इस लोकेशन पर। तो आप देख सकते हैं कितना खंडर एरिया हो चुका है और जो इसके बैकग्राउंड में बिल्डिंग्स है उनको देखो जरा, वो तो काफी अच्छी दिख रही है। और ये वाला एरिया ही थोड़ा ऐसा दिख रहा है जैसे कि भाई काफी पुराना हो चुका है वो। तो कुछ इस प्रकार से फर्स्ट एआई टूल ने इस जगह के ग्राफिक्स चेंज किए। चलो अब सेकंड वाली एआई टूल से ग्राफिक्स चेंज करके देखते हैं यहाँ का लोकेशन व्यू कैसा देखने को मिलेगा। Let's go. तो जैसे ही मैंने सेकंड वाली ग्राफिक्स का चेंज किया तो भाई इसका तो कुछ और ही डिफरेंट मामला है। तो आप सभी देख सकते हैं भाई वो पहले जैसे हमने हाउस का चेंज किया था ठीक उसी प्रकार से इस भी एरिया का जो ग्राफिक्स चेंज किया है वो भी भाई बिल्कुल भूतिया जैसा ही लग रहा है। आप सभी देख सकते हैं ऐसा लग रहा है कि भाई कौन सी सिटी में आ गई, कौन सी जगह पर आ गई हम। और इस बार तो अपने गेम के करेक्टर के बाल बिल्कुल मीडियम साइज के हैं और टी शर्ट भी काफी यूनिक सी है। पीछे से कैसी डिजाइन है यार इसकी, और ये बिल्कुल खंडर सा लग रहा है। पेट्रोल पंप आप देख सकते हैं बिल्कुल भूतिया जैसा लग रहा है। और नीचे देखो भाई कितनी हरियाली है और पीछे देखो भाई बैकग्राउंड में कितनी बिल्डिंग्स है और ऊपर आसमान ऐसा हो रहा है जैसे कि बारिश आएगी, काफी डरावना सा व्यू दिख रहा है। तो कुछ इस प्रकार से दोनों एआई टूल ने इस लोकेशन का व्यू हमें कुछ इस प्रकार से दिखाया। हाँ तो दोस्तों अब मैंने एक हेलीकॉप्टर स्पॉन करा लिया है जो कि आप सभी स्क्रीन में देख पा रहे हैं। तो अब इस हेलीकॉप्टर को हम एआई टूल के द्वारा ग्राफिक्स चेंज करके देखते हैं कि हेलीकॉप्टर हमें कैसा देखने को मिलेगा। और पास में एक एनपीसी गर्ल है, चलो इसको भी ले लेते हैं इसी के अंदर ग्राफिक्स चेंजिंग के अंदर। चलो अब ले लेता हूँ स्क्रीनशॉट और करते हैं एआई टूल से इस लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज। तो आप सभी देख सकते हैं दोस्तों जैसे मैंने ग्राफिक्स चेंज किया तो भाई हेलीकॉप्टर तो काफी रियल सा लग रहा है और नीचे हरियाली काफी ज्यादा ही है भाई इस बार तो। और अपने गेम की जो एनपीसी गर्ल थी वो देखो भाई कैसी लग रही है, बिल्कुल शहरी जैसी लड़की लग रही है। और जरा अपने गेम के करेक्टर को तो देखो कितना सुगला सा हो रखा है, इसके बाल से देखो। वैसे यार बॉडी शेप तो काफी अच्छा है और पीछे ये फिर से यार बैग आ गया, लेकिन इस बार बैग काफी यूनिक आया और टी शर्ट काफी अच्छी है और जींस पहना हुआ है। और पीछे देखो भाई, पीछे जो बैकग्राउंड में सिटी में कितनी सारी बिल्डिंग्स देखने को मिल रही है और आसमान का व्यू ऐसा हो रहा है जैसे कि बारिश आएगी अभी, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है, बारिश नहीं आने वाली है। चलिए अब इसी लोकेशन को हम अपने सेकंड एआई टूल से चेंजेस करके देखते हैं उसमें कैसा व्यू देखने को मिलेगा। तो मैंने चेंजिंग कर लिया है और वाओ कितना औसम व्यू देखने को मिल रहा है। गर्ल तो वैसे की वैसी है लेकिन इसका हल्का सा मुंह दिख रहा है कम कम और काफी अच्छी दिख रही है, रियलिस्टिक ज्यादा दिख रही है भाई इस बार। और जरा अपने गेम के करेक्टर को देखो, टोपी पहना हुआ है और पीछे इस बार तो रियलिस्टिक बैग दिख रहा है और ड्रेसिंग तो अच्छी है वैसे। और हेलीकॉप्टर को देखो भाई, हेलीकॉप्टर ये क्या बन गया, ये तो कोई कार सी लग रही है काफी पुरानी। और ग्राफिक्स देखो भाई, आसमान का व्यू और सनसेट भी दिख रहा है और पीछे यहाँ पे बिल्डिंग्स कौन सी आ गई भाई, लेकिन काफी अच्छा व्यू देखने को मिल रहा है। ये काफी अमेजिंग है ना दोस्तों ये एआई टूल देखो अपने गेम में क्या क्या बना देती है यार। चलो और भी आगे ट्राई करने वाले हैं, और भी लोकेशंस पे जा जाकर हम ट्राई करने वाले, देखते हैं वहाँ का व्यू भी कैसा देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों अब हम कुछ यूनिक ट्राई करने वाले हैं। मैं इस हेलीकॉप्टर को फ्लाई करते हुए अपनी सिटी के बीचों बीच आ चुका हूं। तो अब मैं यहीं से इस लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज करके देखता हूं कि मुझे यहाँ का व्यू कैसा दिखने को मिलेगा। ओके, जैसे मैंने इस लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज किया तो आप सभी व्यू देख सकते हैं। वैसे इतना खास बदलाव नहीं मिला है, हमको थोड़ी हरियाली सी देखने को मिली है और बिल्डिंग्स थी वे तो भाई वैसी की वैसी है, और जो नीचे रोड वगैरह थे वो भी भाई वैसे के वैसे हैं, इतना खास बदलाव देखने को नहीं मिला। लेकिन जो अपने गेम में हेलीकॉप्टर को मैं ड्राइविंग राइडिंग कर रहा था इसी लोकेशन पर, वो भाई बिल्कुल गायब हो चुका है। और आसमान का व्यू देखा जाए तो आसमान का व्यू तो काफी अच्छा लग रहा है, और नीचे थोड़ा ऐसा लग रहा है कम कम थोड़ा हम जंगल फॉरेस्ट एरिया में हो, आप सभी देख सकते हैं। वैसे हरियाली वगैरह काफी अच्छी हो चुकी है। चलिए अब हम इसी लोकेशन को सेकंड एआई टूल से चेंजिंग करके देखते हैं ग्राफिक्स व्यू कैसा चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं। वाह यार, ये व्यू कैसा देखने को मिल रहा है, बिल्कुल काफी अमेजिंग देखने को मिल रहा है। देखो बिल्डिंग्स तो वैसे काफी कम हो चुकी है, और जगह को देखा जाए तो भाई काफी फॉरेस्ट एरिया दिख रहा है, जैसे कि यहाँ पर लोग बिल्कुल नहीं रहते हो, फॉरेस्ट एरिया आ चुका है बिल्कुल। और इस बार भी हेलीकॉप्टर हमें बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है कि ये हेलीकॉप्टर है, आप सभी देख सकते हैं। वैसे है ना यार, अगर आपको वीडियो में मजे आ रहे हैं, एंजॉय आ रहे हैं तो यार प्यारा सा लाइक कर दो, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी कर लो सब्सक्राइब। तो दोस्तों अब हम चलते हैं किसी और लोकेशन पर और वहां का भी ग्राफिक्स चेंज करके देखते हैं। चलो हम चलते हैं सबसे पहले रेलवे स्टेशन पर। तो मैं फाइनली आ चुका हूँ रेलवे स्टेशन पर। तो चलो पहले मैं यहाँ पर खड़ा हो जाता हूँ और यहीं से काफी एग्जिट लोकेशन है, काफी अच्छी लोकेशन है, यहाँ से व्यू काफी अच्छा आएगा। तो let's go. और ये क्या भाई, ट्रेन एरिया को जैसे चेंजिंग किया तो यहाँ पर भी कितने सारे चेंजेस हो चुके हैं। जो हमारी ट्रेन थी अपने गेम में देखने को मिलती थी वो तो भाई बिल्कुल कुछ अलग ही हो चुकी है, बिल्कुल खंडर हो चुकी है। और एक बार अपने गेम के कैरेक्टर को देखो, बिल्कुल बालक सा लग रहा है, नन्ना सा मुन्ना सा। और इसके जो बाल है भाई वो सिर के बाल देखो कितने छोटे छोटे हैं, और ड्रेसिंग भी काफी अच्छी फैनी हुई है यार इस बार तो। इस वाले ग्राफिक्स चेंजेस में हमें एक बात तो अच्छी लगी, जो अपने गेम में रेलवे स्टेशन है वो बिल्कुल लग रहा है कि भाई हाँ रेलवे स्टेशन है, लेकिन ऐसे दिखाया गया है इस ग्राफिक्स में जो कि काफी पुराना रेलवे स्टेशन हो। तो अब हम करने वाले हैं सेकंड एआई टूल को, let's go. तो मैंने जैसे सेकंड एआई टूल से इस लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज किया तो आप सभी इस व्यू को देख सकते हैं, काफी अमेजिंग दिख रहा है यार। सबसे पहले अपने गेम के कैरेक्टर को देखते हैं तो अपने गेम का कैरेक्टर तो भाई बिल्कुल गुंडो जैसा लग रहा है, और ड्रेसिंग से भी लग रहा है, और बालों से तो भाई काफी ज्यादा ही लग रहा है, सौ परसेंट लग रहा है बिल्कुल। जरा ट्रेन को देखो एक बार, ट्रेन का व्यू कैसा देखने को मिल रहा है। ट्रेन हमें लगी नहीं रही कि भाई ये ट्रेन है, ऐसे लग रहा है कि कोई दीवार है और फिर दीवार के ऊपर जैसे कि भाई कोई खंडर हो जाता है, वहां पर छोटे मोटे पेड़ पौधे उग जाते हैं, जैसे लग रहा है बिल्कुल। इस ग्राफिक्स चेंजेस में मुझे सबसे फनी अपने गेम का कैरेक्टर लगा, ऐसे लगा बिल्कुल दो नंबर गुंडा वाला। तो इस लोकेशन का दोनों एआई टूल से चेंज करने के बाद में हमें कुछ इस प्रकार से दोनों व्यू देखने को मिले। चलो अब चलते हैं दूसरी लोकेशन पर और दूसरी लोकेशन हमारी होने वाली है जुरासिक पार्क के गेट के जस्ट सामने वाली। चलो तो चलते हैं वहां पर और एआई टूल से करते हैं उस लोकेशन का भी ग्राफिक्स चेंजेस। हाँ जी, हम पहुंच चुके हैं फाइनली हमारे मिशन पर कंप्लीटली और यहाँ पर हमें जुरासिक पार्क के जस्ट सामने इस लोकेशन पर खड़ा रहकर और यहीं से ग्राफिक्स चेंज करना है। फिर देखते हैं कि यहाँ पर जो जुरासिक पार्क का गेट है और यहाँ का एरिया है जिसका इंटीरियर हमें कैसा देखने को मिलेगा। Let's go. जैसे इस लोकेशन के ग्राफिक्स चेंज किए तो आप सभी देख सकते हैं जुरासिक पार्क के अंदर पेड़ पौधे तो वैसे के वैसे दिख रहे हैं, लेकिन नीचे देखा जाए तो भाई काफी हरियाली हो चुकी है और ये एआई टूल तो भाई ज्यादातर हरियाली करता ही। जरा जुरासिक पार्क के गेट को देखिए आप सभी, ये गेट कैसे लग रहा है, बिल्कुल जैसे कि काफी पुराना हो चुका हो, बिल्कुल भाई टूट ही चुका है, कितना खंडर हो चुका है। और अपने गेम के कैरेक्टर को देखो कितना हैंडसम लग रहा है, पीछे से तो काफी अच्छा लग रहा है, आगे से क्या पता इसका मुंह कैसा हो गया हो। और भाई इसकी ड्रेसिंग तो काफी अच्छी लग रही है, बाल भी काफी बड़े बड़े हैं। तो कुछ इस प्रकार से एआई टूल का व्यू देखने को मिला है। और आसमान में तो ऐसा लग रहा है जैसे कि बारिश आएगी, लेकिन ये बारिश कभी भी नहीं आती भाई। इसी लोकेशन को सेकंड एआई टूल में चेंज करके देखते हैं तो सेकंड एआई टूल में भी मैंने चेंज कर दिया है और आप सभी देख सकते हैं सेकंड एआई टूल से हमें कुछ इस प्रकार से व्यू देखने को मिला है। इस बार जुरासिक पार्क का गेट देखो खंडर बिल्कुल नहीं हुआ है, टूटा नहीं है, लेकिन जो इसका नाम था वो भाई चेंज हो चुका है, कुछ लिखा हुआ है समझ नहीं आ रहा, इंग्लिश में है ना तो इसलिए समझ नहीं आ रहा। और अपने गेम के करेक्टर के बाल देखो भाई कैसे दिख रहे हैं और इस बार ड्रेसिंग भी काफी चेंजेस हो चुकी है। और इसके जस्ट हाथ के जो लेफ्ट वाला हाथ है उस पर भाई इसका बैग देखो कैसे चिपका कर रखा हुआ है इसने। तो दोस्तों इस लोकेशन का व्यू हमें दोनों एआई टूल ने कुछ इस प्रकार से दिखाया है। तो अब हम चलते हैं किसी नेक्स्ट लोकेशन पर। अब मैं जाने वाला हूँ एयरपोर्ट पर और वहां हम धमाल मचाने वाले हैं। देखते हैं जो बिग एरोप्लेन है उनका व्यू हमें कैसे देखने को मिलेगा। चलो चलते हैं जल्दी जल्दी एयरपोर्ट पर। यो यो फाइनली आ चुके हैं हम एयरपोर्ट की लोकेशन पर और यहाँ पर भी हम धमाल करने वाले हैं दोनों एआई टूल से और यहाँ के भी हम ग्राफिक्स को चेंजेस करेंगे और देखते हैं कैसे कैसे व्यू देखने को मिलते हैं, फनी अमेजिंग और काफी अच्छे अच्छे देखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं इस वाले एरोप्लेन का ग्राफिक्स चेंज करके देखता हूँ कि एरोप्लेन हमें कैसा देखने को मिलेगा। Let's go. ये लो भाइयों, मैंने इस लोकेशन का ग्राफिक्स भी चेंज कर दिया है और ये तो काफी अच्छा लग रहा है। और जो एरोप्लेन था वो ऐसा लग रहा है कि भाई काफी पहले साल वाला हो, तो काफी खंडर हो चुका है, जंग भी लग चुकी है और पेड़ पौधे भी उग चुके हैं छोटे छोटे इसके आसपास। जरा गौर फरमाइए, इस बार अपने गेम का कैरेक्टर काफी रियलिस्टिक लग रहा है। और वैसे तो नीचे देखा जाए तो भाई नीचे भी काफी हरा भरा है। चलो अब दूसरे एआई टूल से इसी लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज करके देखते हैं जल्दी जल्दी। तो दूसरी एआई टूल ने हमारे इस वाली लोकेशन का ग्राफिक्स हमें कुछ इस प्रकार से एडिट करके भेजा हुआ है। अपने गेम का कैरेक्टर की ड्रेसिंग चेंज हो चुकी है और नीचे जो देखा जाए नीचे का भी कुछ इस प्रकार से देखने को मिला है और एरोप्लेन भी वैसे ही दिख रहा है, पहले दिख रहा था जैसी, और बिल्डिंग्स भी ऐसी की ऐसी दिख रही है सेफली, बिल्कुल हल्का सा डिफरेंट है और आसमान का व्यू भी काफी रियलिस्टिक लग रहा है। अब हम इस प्लेन वाली लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज करके देखते हैं यहाँ का लोकेशन व्यू हमें कैसा देखने को मिलेगा। Let's go. तो फाइनली जैसे मैंने इसका यहाँ का लोकेशन व्यू चेंज किया तो आप सभी देख सकते हैं जो प्लेन थी वो भाई कहाँ कौन सी लोकेशन पर चली गई। जैसे हेलीकॉप्टर गायब हुआ था ठीक उसी प्रकार एरोप्लेन भी कार बन चुकी है, आप सभी देख सकते हैं। और अपने गेम के करेक्टर के पीछे देखो ये कौन सी स्टाइल का बैग आ गया, काफी अच्छा लग रहा है वैसे इतना। तो कुछ इस प्रकार से हमें इस लोकेशन के ग्राफिक्स देखने को मिले। तो दोस्तों अब हम एनिमल्स के साथ एआई टूल ट्राई करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैंने डॉग को स्पॉन करा लिया है, ये देखो अब डॉग स्पॉन हो चुका है अपने गेम में और आ भी चुका है। तो चलो अब इसको मैं फर्स्ट एआई टूल के द्वारा ग्राफिक्स चेंज करके देखता हूँ कि ये डॉग हमें कैसा देखने को मिलेगा। Let's go. जैसे ही मैंने ग्राफिक्स चेंज किया तो आप सभी देख सकते हैं डॉग कितना प्यारा और कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। वैसे सेकंड वाले एआई टूल से चेंज करके देखते हैं फिर कैसा देखने को मिलेगा। तो सेकंड वाले में कुछ इस प्रकार से हमें देखने को मिलेगा और यहाँ पर तो भाई हरियाली काफी अच्छी देखने को मिल रही है। पीछे बैकग्राउंड में देखो कितनी बिल्डिंग्स देखने को मिल रही है, तो काफी अच्छा व्यू देखने को मिला इस डॉग का व्यू वाला। अब हम करने वाले हैं इस डायनासोर को एआई टूल के द्वारा, देखते हैं कि ये भी डॉग की तरह यूनिक दिखता है या फिर कुछ डिफरेंट ही दिखता है। Let's go. तो देख सकते हैं दोस्तों एआई ने इसका क्या हाल बना दिया। जो अपने गेम में डायनासोर देखने को मिल रहा था वो भाई इस बार डायनासोर नहीं है, वो एक स्टेचू बन चुका है लकड़ी का या फिर पत्थर का मान सकते हैं आप। तो इसमें देखो भाई पेड़ भी उग गए छोटे छोटे और आसमान का व्यू देखा जाए तो आसमान का व्यू काफी रियलिस्टिक सा लग रहा है और नीचे काफी हरियाली हो चुकी है। और इसको सेकंड एआई टूल में चेंजेस करके देखिए तो सेकंड एआई टूल में हमें कुछ इस प्रकार से देखने को मिला। इस बार तो भाई ये डायनासोर बिल्कुल लग भी नहीं रहा, ये कुछ अलग ही लग रहा है भाई। इस बार तो इसके कितने सारे पैर हो चुके हैं। तो अब मैंने सभी एनिमल्स को एक साथ स्पॉन करा लिया है। अब इनको एक साथ ही हम एआई के द्वारा चेंज करके देखेंगे कि ये हमें कैसे देखने को मिलेंगे, कुछ डिफरेंट ही होने वाला है दोस्तों। अब करते हैं इनकी चेंजिंग एआई टूल के द्वारा। Let's go. तो आप सभी देख सकते हैं फर्स्ट एआई टूल ने तो हमें कुछ इस प्रकार से व्यू दिखाया है और आप सभी देख सकते हैं दो दो डॉग थे वो भाई, वो एक डॉग तो हमारी तरफ झांक रहा है बिल्कुल। और ग्राफिक्स देख सकते हैं आसमान का व्यू काफी अच्छा लग रहा है। और जो हॉर्स और डायनासोर थे वे तो भाई लगी भी नहीं रही रियल में, और जो हॉर्स और डायनासोर थे वे तो भाई कुछ अलग ही लग रहे हैं। चलो अब सेकंड वाली एआई टूल से चेंज करके देखते हैं उसमें हमें कैसा व्यू देखने को मिलेगा। तो, तो हमें सेकंड एआई टूल चेंज करने के बाद में हमें कुछ इस प्रकार से व्यू देखने को मिला है। जो भाई टू डॉग थे वो एक डॉग हो चुका है, वो डॉग नहीं है। और आप सभी देख सकते हैं मिनी डंकी दिख रहा है बिल्कुल, और वो थे भाई जो दोनों मिक्स हो चुके हैं। तो फनी यार, मैंने पहले ही बोल दिया था कुछ डिफरेंट होने वाला है इस बार। तो दोस्तों अब तक हमने जितने भी एआई टूल के द्वारा ग्राफिक्स चेंज किए हैं लोकेशंस के, तो आपको सबसे बेस्ट और सबसे मस्त कौन सा लगा उसको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। और क्या इसका टू पार्ट आप देखना चाहते हो, टू पार्ट भी इसका बनना चाहिए तो उसके लिए भी आप कमेंट कर देना दोस्तों। दोस्तों पार्ट टू की वीडियो के लिए आप सभी इस वीडियो में मुझे कमेंट कर देना कि पार्ट टू की वीडियो में हम कौन सी लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज करें, जैसे कि कार शोरूम का ग्राफिक्स चेंज करें, समुद्र एरिया का ग्राफिक्स चेंज करें या फिर किसी अन्य लोकेशन का ग्राफिक्स चेंज करें, तो ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में आप सभी बता देना दोस्तों। और हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो को कर देना प्यारा सा लाइक, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी कर लेना सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, love you, take care.